ये है दिली दरपन नमस्कार दिली दरपन टीवी देख रहे हैं आप सबको होले के बहुत बहुत सबकाम नहीं दिन बर होली की मस्ती का महौल रहा और शाम को मनोरंजन इस वक्त हम आपको ले करके आए है अशोक व्यारी इलाके में जहां एब ब्लोक में जो लोकल रेजिडेंट है उन्होंने पारिवारिक महौल में होली मिलन का विजन किया है मस्ती है, मुजिक है मनोरंजन है, खाने के स्टॉल्स है तमाम जो लोग है मिल रहे हैं और इनके बीच में बहुत सारे जो इस्थानिया जन पढ़ते नेथी हैं नेता है वो भी आए हैं इस वक्त हमारे साथ मौजुद है किस तरह से देख रहे हैं इस पार इस बार होली को होली खुशियों का तो हाँ चाहर और इस परकार के योजन जो होते हैं था इवारी के मंगल बिल्लम एक तो और भाई चारय के कारेकरम होते हैं इसमाज को जोड़ते हैं इस अफसर पर मैं सबको शुक्रामना भी देता हूँ और बदाई देता हूँ होली का ये पर्व हम सब के लिए मंगल में बिल्कुल जहां ये आयोजन हो रहा है इस पारक को डबलब किया था इस्तानिय लोगों की सहयोग से निगम पार्शाद दिने और कैसा महल रहा है इस बार हूली का कैसा देख रहा है हूली तो इस बार डबल जोश से चल रही है क्योंकि एक तरफ चुनाओं की घोशना हो चुकी और लोगों के अंदर साभी है तो आज चाते हैं कि देश अगर 400 पार जाए मैं देख रहा हूँ आज हम सारा दिन कारेकर करेकरमों में गए लोगों का जो रुजहान था और लोगों की जो बात्चीति उससे बड़ा अच्छा महोल लग रहा था और उपर से होली साथ मिक्स हो जाए तो उसका मजा अलग होता है आप देख रहे हैं कि आस सारा दिन कारेकरमों में और खास तोर पे यहां पर F-Block के नहीं कोक्ति जो इसफिखे लोगों की जो इस परकार से कारीकरम आउचित करते हैं हमें वुलाते हैं और सुफे मिल लें बहुत का करिशाÓ ही है ृत लूड!' लोग आई हुए हैं यहां पर हमारा एप लोग असोग व्यार में हम इसको अपना गाउं मानते हैं और इसको एक तरह से गोद लिया हुआ है दस साल हो गए सेवा करते हुए हमारे महंदा लागपाल जी और स्रीयोगे सुर्मा जी का स्थयोग बतलब इतना मिला हुआ है कि महंदा लागपाल जी कहा कि कौंसलर हमें कभी यह पर बसूस ही नहीं हुआ हम जब भी गए रात को दिन को दुपएर को हमेशा इन्हों ने हमें आगे बढ़के योगदान दिया हमारा जो 75 फिट पर जो फ्लैग हो हमारा स्री महंदा लागपाल जी और स्रीयोगे स्पर्मा सर रिस्पॉंस तो बहुत अच्छा मिलता है और यह हमारे पवन जी और विजय ककड जी से मैं कौंगा आएंगे मेरा नाम विपिन ककड है विजय ककड जी आएंगे हमारे और यह सुशिल जी इन्हीं सभी भाई लोगों का योगदान है और मैं आपको कौंगा कैमरे वाले क साइड में घूम के दिखाई हुआ कि कैसा कितनी पुब्लीक है पूरे बच्चे फैमिली सब इंच्वाय कर रहे हैं कितना पाहूल कैसा है कैसे मस्ते कर रहे हैं सब्सक्राइब करते हैं और मैं तो आपको देख रहा हूं कि आपने दर आते भी हैं और मैं तो देख रहा हूं कि पारी बार एक माहूल में यहां पर याद करते हैं प्रोग्राम की रूप रेका बताता हूं करीब छे साल पहले एक ऐसे भाई लोग बैठे थे लोडी के बाद तो विचार बना की एक परिवारिक मंगल मिलम रखते हैं और होली का दिन शाम का निश्चीत करा गया कि क्योंकि हर कोई परिवार की चुटी होती है और शाम को समय वित्रीत करते हैं और यह कारवा चालू हुआ आज इसका साथमा साल है दर बरदर हमको अच्छा रिस्वांस मिलता है हमें भी हिर्मत मिलती है नहीं चीजे करने की और इसलिए कारवा चलता जा रहा है और लोगों का बहुत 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 रहने वाले जब बाद में मिलते हैं इसका कोई फैयदा होता है कि जब इतने सारे लोगे कटे परिवार की तरह चुड़ते हैं यह मोगा होता है आपस में निजदी क्या बढाने का अब ही आप देख रहे हैं लेजी बच्चे सब बहुत खुत हैं और लग्की वाउग का हमारा भायोगदान है नरता और देख रहे हैं और जाद में राइजंदर स्वामी की का हमारे यहां बहुत ही हमेंसा अगर्सित पुर्गाम करने तक पर रहते हैं और हम तो कहते हैं कि जितने प्रसंता करो उतनी कम रहे हमें भी अच्छा लगता है आप सब लोग जब परिवारिक माहूल में इस तरह का हर त्योहार मनाते हैं चाहिए वो होली है वो दिवाले हो संतंतरदा दिवस हो और एक परिवार की तरह पूरे ब्लॉक को उन्होंने जोड़ा विवा है तो ऐसा ही अगर माहूल हर लोग उसको वही लोग मैसुस कर सकते हैं जो इसमें सामिल होते हैं राजिनर स्वामी देली दरपन टेवी लेटेस खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल या फिल लोग उन करें www.dellydarpan tv.com खबरों की कवरिज और विज्यापनों के लिए संपर्ख करें